यदि फ्रेंड आप Instagram पे काम करते हैं तो फ्रेंड ये आपके लिए काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि फ्रेंड आने वाले समय में यदि आपके अकाउंट पे दस हज़ार फॉलोवर अगर हो जाते हैं तो फ्रेंड आप इसके मदद से आप फ्रेंड आप किसी भी प्रोडक्ट को आप प्रमोट कर सकते हैं अपने Instagram आईडी से, और साथ ही फ्रेंड इसके बदले आप काफ़ी ज़्यादा अर्निंग भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे सबसे बड़ी बात आपके साथ ये हो रही है कि फ्रेंड आपको यहाँ पे बिल्कुल भी फॉलोवर नहीं मिल पा रहे हैं। आप यहाँ पे रेगुलर काम भी कर रहे हैं और रेगुलर पोस्ट भी कर रहे हैं, फिर भी आपको यहाँ पे किसी भी तरह का कोई फॉलोवर और साथ ही एंगेजमेंट भी आपको नहीं मिलता है। तो फ्रेंड मैं आज के इस एपिसोड में आपको एक यूनिक वे बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने Instagram अकाउंट पे आप यूनिक फॉलोवर बढ़ा सकते हैं और साथ ही आपको एंगेजमेंट भी आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे मिलेगा। तो फ्रेंड आपको यहाँ पे क्या कुछ करना पड़ेगा, फ्रेंड मैं आज के इस एपिसोड में आपको ए टू जेड जानकारी दूंगा। यहाँ पे फ्रेंड मैं आपको किसी भी तरह का कोई भी हैकिंग टिप्स नहीं बताऊंगा जिससे आपका अकाउंट बैन हो जाता है या फिर और भी किसी तरह का अगर कोई प्रॉब्लम होता है। तो फ्रेंड मैं आपको यहाँ पे अगर बिल्कुल फ्रेंडली वे बताऊंगा जिसके मदद से फ्रेंड आपको किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो फ्रेंड देर ना करते हुए इस टॉपिक को हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड इसके लिए सबसे पहले हमको अपने Instagram अकाउंट को ओपन करना पड़ेगा। फ्रेंड वहाँ पे जाने के बाद आज हम आपको सब कुछ बताने वाले हैं। तो फ्रेंड मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ये ऑफिशियल है। मैं आपको यहाँ पे सारा कुछ बता देता हूँ कि मुझे यहाँ पे किस तरह से क्या कुछ मिल रहा है। तो फ्रेंड मैं आपको यहाँ पे अपडेट दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन घंटा छः घंटा इस तरह से मुझे यहाँ पे फ्लावर मिले हैं। फ्रेंड ये सारा जो भी फ्लावर आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड ये यूनिक फ्लावर है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ जो कि मुझे इसके बदले फ्लावर मिल रहा है। अगर आप भी ये काम करते हैं तो फ्रेंड आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे फ्लावर मिलेंगे। फ्रेंड ये आपका सारा फ्लावर यूनिक होगा फ्रेंड, किसी तरह का इसमें कोई भी परेशानी नहीं होगा आपको। तो फ्रेंड मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ होम पेज। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी फ़िलहाल मेरे पास तीन सौ उनचालीस फ्लावर ही हैं। फ्रेंड मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे मैं सिर्फ कुछ ही दिनों से काम कर रहा हूँ, उसके बदले फ्रेंड मुझे यहाँ पे इतना ज़्यादा फ्लावर मिला है। आप यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठाईस पोस्ट मेरा अभी तक हुआ है। तो फ्रेंड मैं आपको इनसाइट भी ओपन करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ये सात दिन का डाटा है। फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारा कुछ आपको यहाँ पे अपडेट मिल जाएगा। फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन सौ उनचालीस फॉलोवर मुझे मिले हैं और यहाँ पे यूज़र इंट्रैक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, ये सारा कुछ, ये रीच वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हैं। फ्रेंड मैं इस पर बहुत ही कम काम करता हूँ। अगर आप यहाँ पे जो भी मैं आज आपको बताऊँगा, अगर आप यहाँ पे रेगुलर काम करते हैं तो फ्रेंड आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फॉलोवर मिलेंगे। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ये सात दिन का सिर्फ डाटा है फ्रेंड, जो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड मैं यहाँ पे करता क्या हूँ मैं आपको वो बता देता हूँ। आपको यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे आपको पोस्ट करने हैं फ्रेंड, उसके बदले आपको ये सारे कुछ आपको मिलेंगे। तो फ्रेंड आप यहाँ पे कहेंगे कि आप तो रोज़ पोस्ट करते हैं फिर भी आपको ये फॉलोवर नहीं मिलते हैं। तो फ्रेंड मैं आपको पोस्ट करने का तरीका बताऊँगा कि आप किस तरह से यहाँ पे पोस्ट करेंगे जो कि आपका रीच आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेगा फ्रेंड।
तो फ्रेंड मैं आज आपको लाइव पोस्ट करके दिखाऊंगा कि आपको किस तरह से पोस्ट करना है और दिन में आपको फ्रेंड कम से कम तीन पोस्ट करने हैं फ्रेंड। आप आप कंटिन्यू कर सकते हैं, जैसे कि सुबह आपको आपने कर दिया, उसके बाद शाम को कर दिया, उसके बाद फिर आपने रात को कर दिया। तो इस तरह से आपको फ्रेंड टाइम मैनेज करना पड़ेगा फ्रेंड। तो फ्रेंड मैं आपको यहाँ पे लाइव पहले दिखा देता हूँ कि किस तरह से आपको करना है। तो फ्रेंड मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो मेरे पास ये एक पोस्ट है फ्रेंड, मैं आपको यहाँ पे ओपन करके दिखाता हूँ। आज मुझे ये पोस्ट करना है फ्रेंड, तो मैं इसको पहले एडजस्ट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ये कर लिया। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे तो फ्रेंड आपको यूज़र को हर एक पोस्ट में ये बताना है कि आप हर एक दिन कुछ ना कुछ नया पोस्ट करते हैं और इसके बदले आप उनके अकाउंट को फॉलो कर ले। तो इस तरह से आपको कुछ मैसेज लिखने पड़ेंगे। तो फ्रेंड तो मैं यहाँ से लिख लेता हूँ, follow this page for more update daily. तो फ्रेंड आपको यहाँ पे लिखना है और उसके बाद फ्रेंड आपका जो भी पोस्ट है जिस रिगार्डिंग है फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं ये लव से रिलेटेड मेरा ये पोस्ट है। तो फ्रेंड आपको यहाँ पे कुछ स्टोरी टाइप से आपको लिख देना है फ्रेंड। तो मैं यहाँ से लिख लेता हूँ फ्रेंड। आप अपने पोस्ट के हिसाब से फ्रेंड कुछ भी लिख सकते हैं। तो फ्रेंड मैंने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद फ्रेंड सबसे बड़ा काम आपको यहाँ पे करना है जो कि आप लोग नहीं करते होंगे, इसी कारण फ्रेंड आपको यहाँ पे फॉलोवर नहीं मिलते हैं। तो फ्रेंड आपको करना क्या है मैं आपको वो बता देता हूँ अभी यहाँ पे लाइव। तो फ्रेंड आपको यहाँ पे टैग डालने पड़ेंगे फ्रेंड। यहाँ पे आपको जो सर्च रैंकिंग टैग है फ्रेंड वो आपको डालना है। तो किस तरह से डालना है फ्रेंड वो मैं आपको बता देता हूँ। जो आपका यूज़र आईडी है फ्रेंड वो आपको सबसे पहले यहाँ पे टाइप करना है। जैसे कि मेरा अकाउंट का नाम है इम्प्रेस ए गर्ल, तो मैं यहाँ पे इम्प्रेस ए गर्ल नाम से मैंने एक टैग जनरेट किया है, वो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ सबसे पहले, ताकि अगर कोई अगर ये लिखता है तो फ्रेंड मेरा ये जो भी पोस्ट है सारा पोस्ट ओपन हो जाएगा और मुझे वहाँ पे ज़्यादा ट्रैफिक मिलेगा फ्रेंड। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे जिसके रिगार्डिंग आपने पोस्ट लिखा है उसके रिगार्डिंग आपको मिनिमम आपको यहाँ पे 10 से 12 टैग आपको डालने ही डालने हैं। अगर आप 10 से 12 टैग नहीं डालते हैं तो फ्रेंड आपको यहाँ पे ज़्यादा यूनिक विजिटर नहीं मिल पाएगा। तो फ्रेंड मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ जिसके रिगार्डिंग आपको है यहाँ पे आपको सिर्फ टाइप करना है। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ आपको टाइप करते जाना है, उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है। तो फ्रेंड मैं यहाँ पे 10 से 12 मैं टैग लिख लेता हूँ, उसके बाद फ्रेंड मैं आपको बताऊँगा।
तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे करीब करीब 10 से 12 टैग मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। जो भी मेरा पोस्ट था उसके रिगार्डिंग मैंने यहाँ पे टैग डाला है फ्रेंड। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे सिंपली आपको यहाँ पे शेयर कर देना है और आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। तो फ्रेंड शेयर कर देना। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड आपका किस तरह से यहाँ पे पोस्ट हुआ है फ्रेंड। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ये पोस्ट हो चुका है। आपको कुछ इस तरह से पोस्ट आपको करने हैं फ्रेंड, रेगुलर करने हैं। और यहाँ पे आपको फ्रेंड डिस्क्रिप्शन वगैरह सब कुछ चेक कर सकते हैं फ्रेंड। आपको कुछ इस तरह से पोस्ट करने हैं हर एक दिन। और आपको यहाँ पे फ्रेंड हर एक दिन यूज़र को मैसेज के रूप में आपको यहाँ पे हर एक पोस्ट में आपको लिखना पड़ेगा फ्रेंड कि ताकि यूज़र आपका जो ये अकाउंट है फ्रेंड आपके अकाउंट को फॉलो कर सके। अगर आप ऐसा नहीं कहेंगे तो फ्रेंड आपको ये फॉलो नहीं करेंगे ये लोग। सबसे पहले आपको कुछ कुछ विजिटर को आपको फ्रेंड आपको इंगेज करने ही पड़ेंगे। अगर आपके अकाउंट कुछ फॉलोवर अगर हो जाते हैं फ्रेंड तो आपको हर एक दिन कुछ ना कुछ यूनिक फॉलोवर मिलते जाएंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड मैंने कुछ इस तरह से अपने अकाउंट पे फॉलोवर को बढ़ाए हैं। ये मैंने किसी भी तरह का आपको कोई भी फेक इन्फॉर्मेशन नहीं बताया है। जो भी बताया मैंने फ्रेंड आपको यूनिक बताया है और इस माध्यम से फ्रेंड आप अच्छे खासे ट्रैफिक को बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड मैं आज के इस एपिसोड में मैं आपको यही बताने वाला था फ्रेंड। तो फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ कि मुझे यहाँ पे एक लाइक मिल भी चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड 10 सेकेंड पहले जो मैंने अभी आपके सामने में जो मैंने पोस्ट किया था, क्योंकि फ्रेंड आप टैग अगर सही ढंग से डालते हैं तो फ्रेंड आपको यहाँ पे यूज़र इंटरेक्शन आपको मिलना ही मिलना है। तो फ्रेंड मैं आज के इस एपिसोड में मैं आपको यही बताने वाला था कि आपको किस तरह से पोस्ट करना है। तो फ्रेंड मैं अपने Instagram का लिंक अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फ्रेंड, ताकि आप लोग यहाँ पे आके आ, मैं यहाँ पे किस तरह से पोस्ट करता हूँ, क्या कुछ करता हूँ फ्रेंड, आपको यहाँ पे जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं, ताकि आप लोग भी अपने Instagram अकाउंट पे फॉलोवर को बढ़ा सकें। तो फ्रेंड मिलते हैं एक ऐसे ही नई एपिसोड के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद दोस्तों।